Hello everyone welcome to our channel Reswav Adhikary always educational तो मैं आज को kinematics 2D इसमें आपको क्या क्या याद रखना चाहिए आ, मतलब ये नाम सुनते ये टॉपिक सुनते ही आपके दिमाग में कौन कौन सी कंसेप्ट्स क्लियर होना चाहिए वो मैं आज आपको क्विक बताने वाला हूँ ठीक है? तो देखिए पहले मैं बताने वाला हूँ कि what is kinematics two D two D word क्यों यूज़ होता है? क्योंकि यहाँ पे दो डायमेंशन का यूज़ होता है, एक एक्स एक वाई और ये पर्टिकुलर कोई भी डायमेंशन की अगर बात करें तो यहाँ पे कोई भी एक पॉइंट हो तो पर्टिकुलर अगर इसकी बात करें पर्टिकुलर अगर ये एक्स वाई पॉइंट है तो डेफिनेटली इसका जो भी ये होता है वेक्टर फॉर्म होता है, वो होता है X Y cap I cap plus Y J cap तो जो भी हो तो kinematics टू डी का अगर आप डेफिनेटली मेन जो बात करेंगे तो वहाँ पे क्या आता है मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पे पहले आपको एक ऐसा projectile motion देखने को मिलता है, जो मेनली kinematics टू डी का सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है। अब इसमें आपको क्या देखना है, पहले आपको देखना है कि ये होता है projectile motion. अगर आप कोई भी प्रोजेक्टाइल को थ्रो करोगे तो उसका अगर, और उसका ग्राफ अगर मतलब उसको अगर आप एक्स वाई पे प्लॉट करोगे तो उसका ग्राफ ऐसा बनेगा, ऐसे उठ के ऐसे नीचे आता है, ठीक है। तो इसका एक पर्टिकुलर पॉइंट है जहाँ पे मैक्सिमम होता है और डेफिनेटली उसके बाद फिर ड्रॉप होता है, तो डेफिनेटली ऊपर उठता है उसके बाद ड्रॉप होता है। तो ये जो टोटल टाइम लगता है वो होता है two into U sine theta by G. अब इसको आप कैसे सोच सकते हो, इसको आप टू बॉल थ्योरी से सोच सकते हो। टू बॉल थ्योरी क्या कहते हैं, अगर एक बॉल को आप यहाँ पे सोचोगे और एक बॉल को यहाँ पे, टू बॉल, एक बॉल का जो भी मोशन होगा वो सिर्फ अगर आप वाई एक्सिस पे देखोगे और एक बॉल का मोशन अगर सिर्फ आप एक्स एक्सिस पे देखोगे तो डेफिनेटली आपका पूरा प्रोजेक्टाइल का टोटल मोशन कंबाइंड करोगे अगर ये दोनों, तो आपका वो प्रोजेक्टाइल का टोटल मोशन आ जाएगा। उससे क्या होता है, देखो T equal to two U sine theta by G, two into U Y divided by G, मतलब सिर्फ वाई मोशन तक वो अगर आप देखोगे तो। अब ये टू कहाँ से आ रहा है, पहले ये उठ रहा है, जैसे ये पहले उठ रहा है इतना, अब उठ के फिर जब नीचे आ रहा है उसी हिसाब से दो बार आ रहा है, मतलब अगर सिर्फ यहाँ से यहाँ उठेगा तो उसके लिए टोटल टाइम लगेगा U sine theta by G, और अगर सिर्फ नीचे आएगा तो उसके लिए आएगा U sine theta by G. तो टोटल मिला के कितना हो गया, two U sine theta by G. ये टोटल टाइम होता है टी। और जो एच होता है वो maximum height, this is called maximum height. तो ये जो मैक्सिमम हाइट है ये एच, तो ये आपको कैसे कैलकुलेट करना है, U square sine square by two G, मतलब ये आपको डायरेक्ट याद रखना है, ठीक है। U square sine square actually क्या होता है, U square by two G होता है। तो ये हो गया मैक्सिमम हाइट। अब जो, जो यहाँ पे इसका रेंज होता है, इसको कहते हैं रेंज are से रिप्रेजेंट होता है। रेंज मतलब क्या? एक्स एक्सिस में वो कितना जा रहा है, यहाँ से यहाँ जाया, गया तो उसको हम क्या बोलेंगे? रेंज बोलेंगे, ठीक है? तो डेफिनेटली हम यहाँ से यहाँ तक अगर जाएँगे तो डेफिनेटली उसका रेंज मिल सकता है पर्टिकुलर प्रोजेक्टाइल का। तो ये जो डेफिनेटली इतना लेंथ है वो हो गया आर और आर का क्या है? R equal to U square sine two theta by g कहाँ से आता है? यहाँ से आता है two U sine theta into U cos theta. मतलब अगर आप ये तो देखे ही होंगे कि अगर एक स्ट्रेट लाइन मोशन हो रहा है तो पर्टिकुलर जहाँ से एक पॉइंट से अगर दूसरा पॉइंट पे जा रहा है और ये डिस्टेंस अगर एक्स है और ये अगर वेलोसिटी से जा रहा था वी तो वी तो आपका जो we x और पर्टिकुलर अगर टी टाइम पे गया है तो उसमें क्या रिलेशन होता है? S equals to V T होता है, ठीक है? क्या होता है? एस इक्वल टू मतलब x equal to V T होता है। तो उसी हिसाब से यहाँ पे देखिए आर होता है यहाँ पे डिस्टेंस यहाँ पे देखिए एक पर्टिकुलर स्ट्रेट लाइन मोशन हो रहा है, ऐसे सोच के चलिए इस पर्टिकुलर बॉल की बॉल के लिए। तो इस पर्टिकुलर बॉल का सिर्फ़ और सिर्फ़ एक्स एक्स एक्सिस में स्ट्रेट लाइन मोशन हो रहा है तो इसी हिसाब से यहाँ से स्टार्ट कर रहा है, यहाँ पे एंड कर रहा है। अगर ये पूरा टोटल डिस्टेंस are हुआ और पर्टिकुलर अगर वो टी टाइम तक गया है और ये टी यहाँ पे क्या है, कैपिटल टी, क्योंकि ये भी आ, ये जितना टाइम लेगा पर्टिकुलर ये बॉल यहाँ से यहाँ जाने में, उतना ही टाइम ये भी लेगा यहाँ से यहाँ जाने में, ठीक है। तो ये एक्चुअली टी इक्वल्स टू, यहाँ पे जो टी इक्वल्स टू है वो कैपिटल टी है, तो ये आप टी यूज़ कीजिए, एक्स इक्वल्स टू मतलब we into T. तो यहाँ पे जो टी है वो टी क्या कौन सा है, मैं आपको अगर सही से यहाँ पे दिखाऊँ तो सही से मैं बताता हूँ। तो ये है आपका कैपिटल टी और ये है वी, ठीक है, और ये है एक्स। तो देखिए आप इससे पर्टिकुलरली आप समझ में आ रहा है, तो x equals to V T follow कर रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे आता है कि रेंज, एक इंपॉर्टेंट बात कि जो रेंज होता है वो मैक्सिमम कब होता है, जब थीटा इक्वल टू 45 हो जाए, ठीक है। तो r equals to U square by two U square sine two theta by g, यहाँ से अगर आप d r by d theta निकालोगे, क्योंकि मैक्सिमम मिनिमा का जो कंसेप्ट होता है, अगर आप मैथ्स में पढ़े हो, ये क्लास ट्वेल्थ में आता है, तो वहाँ पे बताया जाता है अगर कोई भी एक फंक्शन का पर्टिकुलर एक इंडिपेंडेंट वेरिएबल के इंडिपेंडेंट वेरिएबल के रेस्पेक्ट में अगर आप मैक्सिमम निकालना चाहते हो, पर्टिकुलर ये आर फंक्शन यहाँ पे है, तो उसी को आपको पर्टिकुलर उस इंडिपेंडेंट वेरिएबल के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करना है और उसको ज़ीरो करना है। अगर तब अब तब जब इंडिपेंडेंट वेरिएबल का जो वैल्यू आएगा पर्टिकुलर उस वैल्यू पे उस पर्टिकुलर फंक्शन का मैक्सिमम प्रेजेंट होगा। तो यहाँ पे अब मैक्सिमम भी हो सकता है, मिनिमम भी प्रेजेंट होता है। हालाँकि मिनिमम के लिए फिर से डबल डेरिवेटिव करना पड़ता है। हालाँकि यहाँ पे मैक्सिमम ही होगा क्योंकि हमें पता है कि पर्टिकुलर ये मैक्सिमम पे जा रहे हैं, मिनिमम तो हम ले रहे ही रहे ना, सिर्फ यहाँ पे हम पॉजिटिव क्वाड्रेंट पे बात कर रहे हैं। तो डेफिनेटली यहाँ पे टू थीटा इक्वल टू कितना हो जाएगा, फोर्टी फाइव आप करके देख सकते हो, यहाँ पे किया भी हुआ है, आप देख सकते हो, ये नोट्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे मिल जाएगा।
तो theta equal to forty five मतलब रेंज जो मैक्सिमम होता है वो फोर्टी फाइव पे होता है। और जो लास्ट इंपॉर्टेंट थिंग जो आपका दिमाग में जल्दी से आना चाहिए, मैं फिर से बता रहा हूँ, ये बेसिक चीज़ है। इस, इसके अलावा भी बहुत, इसके अलावा भी बहुत सारा चीज़ें होते हैं projectile motion में kinematics टू डी में पढ़ने के लिए, लेकिन ये बेसिक है तो मैं बेसिक यहाँ पे बताने चाह बताना चाह रहा हूँ जो दिमाग में आपका एकदम छप जाना चाहिए ये पर्टिकुलर ये स्लाइड, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए जो लास्ट इंपॉर्टेंट चीज़ आपको याद रखना चाहिए, एकदम दिमाग में छप जाना चाहिए आपका, equation of trajectory. Equation of trajectory मतलब ये जो ये जो ट्रैजेक्टरी जा रहा है ना, इसका इक्वेशन ये एक्चुअली क्या है, पैराबोला है, तो इसका इक्वेशन यहाँ पे लिखा हुआ है y equal to x tan theta minus g x square by two u square cos square theta. आपको एकदम याद रखना चाहिए क्योंकि यहाँ से भी बहुत सारा क्वेश्चन आता है, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो y equal to x tan theta minus g x square divided by two u square cos square theta, ठीक है। आ, तो हम डिटेल में यहाँ पे देखने तो वाले नहीं है क्योंकि पर्टिकुलर मैं आपको जिस्ट में बताया कि आपको projectile motion में क्या क्या याद रखना है, आपका दिमाग में मतलब ये नाम सुनते ही दिमाग में क्या क्या चीज़ आना चाहिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय। और डेफिनेटली इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, इस चैनल में ऐसे ही एजुकेशनल वीडियोस मिलता रहता है, तो डेफिनेटली चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा। Thank you very much.